आदित्य ठाकरे ने मुंबई में बी एम सी के खिलाफ एक प्रोटेस्ट मार्च निकाला। उन्होंने सी एम एकनाथ शिंदे और बी जे पी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि दिल्ली के ऑर्डर्स पर मुंबई को लूटा जा रहा है और जिस दिन उनकी सरकार आएगी वो बी एम सी ऑफिशियल्स को करप्शन चार्जेस में जेल भेजेंगे। एम एल ए आदित्य ठाकरे का ये भी कहना था कि मुंबई बहुत बड़ी है और ये केंद्र सरकार के आगे झुकेगी नहीं। उद्धव ठाकरे की शिवसेना शाखा पर बुलडोजर चलाना आदित्य को आज तक याद है और उन्होंने इस बात का वादा किया कि जिस दिन पावर उनके कंट्रोल में होगी इसका बदला लिया जाएगा। मुंबई मानसून अपने चरम पर है और इसलिए I am D ने महाराष्ट्र के छह डिस्ट्रिक्ट्स में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। मुंबई से पास के इलाके पालघर, थाने, रत्नागिरी, नासिक और पुणे को ऑरेंज अलर्ट दिया गया और मुंबई के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है और ये अलर्ट तीन जुलाई तक के लिए रहेगा। तेज बारिश होने की संभावनाएं हैं और इसलिए I am D ने कहा कि रेगुलर ट्रैवलर्स अलर्ट रहें और समुद्र के पास वाले इलाकों से दूरी बनाए रखें। राशन को लेकर जमकर धांधली हो रही है और इस चोरी को रोकने के लिए मोदी सरकार ने नए नियम को लागू किया है। इस महीने से राशन बांटने के साथ दुकानदारों को ई के वाई सी और बायोमेट्रिक्स आइडेंटिफिकेशन करवाना होगा। सरकार ने यह काम तीस जून तक पूरा करने के निर्देश दिए थे। इस नियम का प्रदेश के राशन दुकानदारों ने विरोध करना शुरू कर दिया है। उनका कहना है कि जिसकी उम्र सत्तर से ज्यादा है उनके थंब इंप्रेशन काम नहीं कर रहे और उनके पास आई स्कैनर जैसी कोई मशीन नहीं है, फिर ई के वाई सी वेरिफिकेशन का काम कैसे पूरा होगा। मुंबईकर्स को मिलेगी चौथी लाइफलाइन। मुंबई में ट्रैवल करने के तीन मेन पिलर्स हैं, बस, लोकल ट्रेन्स और मुंबई मेट्रो। अब सरकार ने चौथी लाइफलाइन पर काम करना शुरू कर दिया है। समुद्र के जरिए मुंबईकर्स को चौथी लाइफलाइन मिलेगी। एक वाटर टर्मिनल का निर्माण किया जाएगा जो मुंबई, थाने और नवी मुंबई को मिलाकर बनाई जाएगी। मुंबई मेट्रोपॉलिटन रीजन को जोड़ने के लिए सरकार ने बेलापुर और घोड़बंदर में वाटर टर्मिनल बनाने का फैसला लिया है। इस काम को डेढ़ साल में पूरा करने का दावा किया जा रहा है और इस प्रोजेक्ट में दस करोड़ रुपए खर्च होंगे। बारिश के दौरान सड़कों पर गड्ढों से मुंबईकर से लेकर बी एम सी तक परेशान है और इसलिए इन गड्ढों को भरने के लिए बी एम सी एक न्यू टेक्निक का इस्तेमाल करेगी। पहली बार मुंबई में रिएक्टिव एसफॉल्ट की बदौलत रोड्स पर गड्ढों को भरा जाएगा और इस न्यू टेक्निक की वजह से दो घंटों में रोड्स को ऑपरेशनल कर दिया जाएगा।